उधारण दो, 6 cm भुजा वाले घन के प्रिष्टी विकर्ण व घन के अकाशी विकर्ण की लंबाई ग्याद किजिए, हल घन की भुजा 6 cm दी गई है, हमें प्रिष्टी व घन के अकाशी विकर्ण की लंबाई ग्याद कर नहीं है, हम जानते हैं कि घन का प्रिष्टी शेत्रफल हम जानते हैं कि घन का प्रिष्टी विकर्ण बराबर ए वर्गुल दो इकाई जहां ये घन की भुजा है अता घन का प्रिष्टी शेत्रफल प्रिष्टी विकर्ण अता घन का प्रिष्टी विकर्ण बराबर छे वर्गुल दो सेंटिमीटर होगा चुकि हमारे पास भुजा की लंबाई छे सेंटिमीटर दी गई है तो हम एक इस्तान पे छे रखने पर हमें घन का प्रिष्टी विकर्ण छे वर्गुल दो सेंटिमीटर प्राप्त होता है चुकि घन का विकर्ण बराबर ए वर्गमुल तीन इकाई होता है अतहा घन का विकर्ण बराबर एक इस्तान पे जो है घन की भुजा है जिसका मान हमारे पास छे सेंटिमीटर दिया है तो हम एक इस्तान पे 6 रखेंगे तो 6 वर्गमुल 3 सेंटिमीटर घन का विकर्ण बराबर 6 वर्गमुल 3 सेंटिमीटर होगा यह इस उधारण का हल है बेलन सिलिंडर बेलन एक त्रीवी में आकरिती है जिसमें दो सर्वांगसम एवं समानतर वृत्ति प्रिष्ट एक वक्र प्रिष्ट के द्वारा आपस में जुड़े होते हैं बेलन के उधारण पाईप ट्यूब लाइट इत्यादी वृत्ति प्रिष्टों के बीच की लंबवद दूरी को बेलन की उचाई तथा वृत्ति प्रिष्ट को बेलन का अधार कहते हैं वृत्ति प्रिष्टों याने की अधार के केंद्रों को मिलाने वाला रेखाखन बेलन का अक्ष कहलाता है बेलन के प्रकार टाइपस ओफ सिलेंडर लंब वृत्ती और तीर्यक बेलन जब दो अधार ठीक एक दूसरे के उपर हो तथा अक्ष अधार के साथ समकोन बनाता हो तो उसे लंब वृत्ती बेलन कहते हैं आकृटी 15 यदी लंब वृत्ती बेलन के एक अधार को ठोड़ा सा खिसका दिया जाए जिससे अक्ष अधार के लमवत नहों तो उसे तीर्यक बेलन ओबलिक सिलेंडर कहते हैं आकरिती 16, बेलन का प्रिष्ठी जाल, net of cylinder, एक ऐसा बेलन ले जिसके दोनों सिरे बंधों, माना इस बेलन के अधार की 30 आर तथा उंचाई एचिकाई है, जब हम बेलन आकरिती 17 की कोर को काट कर फेलाते हैं, आकरिती 18 और 19, तब हमें बेलन का प्रिष्ठी जाल, net प्राप्त होता है, बेलन के प्रिष्ठी जाल में आयत की लंबाई, याने की बेलन का वक्रतल, टूपाई आरिकाई, तथा चोड़ाई, बेलन की उंचाई, एचिकाई, और दोनों वृत्ती सतहों की त्रिज्या, आरिकाई है, करके देखें, पहला, 7 cm उंचाई, तथा 2 cm त्रिज्या के अधार वाले बेलन का प्रिष्ठी जाल, नेट बनाईए, दूसरा, ड्रॉइंग पेपर का उप्योग करते हुए, 7 cm उंचाई, तथा 2 cm त्रिज्या वाले बेलन बनाईए,